अगर आपने PM Kisan Samman Nidhi Yojana के लिए ऑनलाइन आवेदन किया है और आपको 2000 की किस्त नहीं मिली है तो हो सकता है आवेदन करते समय आपका नाम गलत हो गया है। अगर आपका नाम गलत होता है, यानी एप्लीकेशन और आधार में जो आपका नाम है दोनों अलग-अलग है, तो आप इसे घर बैठे ऑनलाइन ठीक कर सकते हैं। इसके लिए आपको पीएम किसान स्कीम की ऑफिशियल वेबसाइट pmkisan.gov.in पर आना होगा। फिर आपको यहाँ फार्मर्स कॉर्नर पर आना है। यहाँ आपको एडिट आधार डिटेल्स का एक ऑप्शन मिल जाता है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। यदि आपके नाम, मोबाइल नंबर और आधार नंबर में कोई गलती हो गई है तो आप उसको यहाँ सही कर सकते हैं। यहाँ आपको चार ऑप्शन मिल जाते हैं: Aadhaar number, account number, mobile number और किसान का नाम। आप इनमें से किसी एक से अपनी डिटेल्स को सर्च कर सकते हैं। यदि आपके पास आधार नंबर है तो आपको यहाँ अपना आधार नंबर डाल देना है, फिर यह इमेज कोड यहाँ टाइप कर देना है और फिर सर्च पर क्लिक कर देना है। यदि आपके पास आधार नंबर नहीं है तो आपको यहाँ अपना अकाउंट नंबर डाल देना है, फिर यह इमेज कोड यहाँ टाइप कर देना है और फिर सर्च पर क्लिक कर देना है। यदि आपके पास आधार नंबर और अकाउंट नंबर दोनों नहीं है तो आपको यहाँ अपना मोबाइल नंबर डाल देना है, फिर यह इमेज कोड यहाँ टाइप कर देना है और फिर सर्च पर क्लिक कर देना है। यदि आपके पास आधार नंबर, अकाउंट नंबर और मोबाइल नंबर तीनों नहीं है तो आपको Farmer Name को सेलेक्ट कर लेना है, फिर इस बॉक्स पर क्लिक कर देना है और यहाँ से अपना राज्य सेलेक्ट कर लेना है। मैं यहाँ से बिहार राज्य सेलेक्ट कर लेता हूँ। फिर आपको यहाँ इस बॉक्स पर क्लिक कर देना है और यहाँ से अपना ज़िला सेलेक्ट कर लेना है। मैं यहाँ से भागलपुर ज़िला सेलेक्ट कर लेता हूँ। फिर आपको यहाँ इस बॉक्स पर क्लिक कर देना है और यहाँ से अपना सब डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लेना है। मैं यहाँ से गोपालपुर सब डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लेता हूँ। फिर आपको यहाँ इस बॉक्स पर क्लिक कर देना है और यहाँ से अपना ब्लॉक सेलेक्ट कर लेना है। मैं यहाँ से गोपालपुर ब्लॉक सेलेक्ट कर लेता हूँ। फिर आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है और यहाँ से अपना गांव सेलेक्ट कर लेना है। मैं यहाँ से धीमा गांव सेलेक्ट कर लेता हूँ। फिर किसान को यहाँ पर अपना नाम टाइप कर देना है। फिर यह कैप्चा कोड यहाँ टाइप कर देना है। फिर सर्च पर क्लिक कर देना है। यहाँ नीचे आपकी डिटेल्स आ गई है, इसको एक बार आपको चेक कर लेना है। यह है रेफरेंस नंबर, यह है किसान का नाम, यह है मोबाइल नंबर, यह है सब डिस्ट्रिक्ट, यह है ब्लॉक, यह है किसान के गांव का नाम, यह है किसान का आधार नंबर। यदि किसान के नाम, मोबाइल नंबर या आधार नंबर में कोई गड़बड़ी हो गई है तो उसे ठीक करने के लिए एडिट पर क्लिक कर देना है।
यहाँ सबसे पहले आपको अपना नाम सही सही टाइप कर देना है। यहाँ आपको वही नाम टाइप करना है जो आपके आधार कार्ड में है। आपका नाम आधार कार्ड में लिखा गया नाम से बिल्कुल मैच करना चाहिए। फिर आपको यहाँ सही सही अपना मोबाइल नंबर टाइप कर देना है। यहाँ आपको वही मोबाइल नंबर टाइप करना है जो आपके बैंक अकाउंट नंबर में रजिस्टर्ड है। फिर आपको यहाँ अपना सही सही आधार नंबर टाइप कर देना है और फिर अपडेट पर क्लिक कर देना है। तो इस तरह से आप अपने नाम, मोबाइल नंबर और आधार नंबर की गलती को ठीक कर सकते हैं। तो दोस्तों, आज की वीडियो में यहीं तक। यदि आपको यह वीडियो अच्छी लगे तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.